तो भाईया देखिए आज इस वीडियो में जानेंगे सेफटम टेबलेट के वारे में सेफटम एंटिबाइटिक टेबलेट के वारे में जानेंगे किस टाइब के एंटिबाइटिक होती है इसके अंदर कौन सा एंटिबाइटिक आता है ये कितने मिल ग्राम तक आती है कितने साइड फेट होगे वीडियो पूरत देखेगा तो दोस्तों सबसे पहले बता देता हूँ जो सेफ्टम होता ने कि ब्रेंड होता है जी एस के कंपनी का जी एस के कंपनी का यह यह आपको 500 mg मिलता है 500 mg मिलता है 500 mg में 210 रुपे की चाल टेबलेड मिलती है 500 mg में 230 रुपे की चाल टेबलेड मिलती है यह नि महंगी आती है इसके अंदर क्या आता है शेफुरोक्सीम शेफुरोक्साइम आता है इसके अंदर शेफुरोक्साइम एक एंटिबाइटिक होता है ठीक है एं Dr. Moks injectorsalen Б och इकarme कहता है। यह भी एक doने एंत्तर है इनमें Whats Lucky स Mengustrade Bacter care को इंट हो do शूंप करका है अब इस्व बेक्ट्रिय को मारा कर उस इनंफेक्शन को दूर करती है। अब एसा नहीं है difference क्या है तो एक तो दोनों ही एंटिबाइटी के दिन दोनों अपने बने जगा काम करेगी कई बर क्या होता है दोस्तों शेफुरोक्षिम कुछ पेसेंट में रखा गया कि allergy कर देता है उस कुछ पेसंट को इससे allergy होती है तो वहाँ पर डॉक्टर इसको एमोक्षोसलीन देंगे पोर्टेशियम कलिवनेट के साथ कुछ पेसेंट में होता है कि एमोक्षोसलीन allergy कर रही है साइड फिट कर रहा है इसकिन रेशेज वगएरा सूजन आना आना बोडी में तो वहाँ पर एमोक्षोसलीन तो भॉट्स को न नहीं देंगे शे फिरोखुम देंगे की बढूए होता ही है काम ने क्या ठीक्वन्स भंषोसलीन दे सकते हैं या इसको बहुत ल worlds गर नहीं कर सकते हैं। देकना होता है तो दॉक्टर फिर इसको दे देंगे it we'll change तो बाकी दोनों अच्छी है, दोनों दोआ बहुत अच्छी आती है, जाधा तर इन दोनों को ही यूज किया जाता है, अब समझते हैं भाई कहां कहां काम आएगी, तो अब भी बात कर रहे हैं शेफोरोक्षिम के ही बारे में, यानि शेफ्टम टिल्वेट के बारे में, तो नाक से काफ आ रहा है, छाती से काफ आ रहा है, भुटादा खाच ही आ रही है, और नॉरमल पेरने के सीरह भी रएंसे अराम नी मिल रहा है तो फिर डॉक्टरी इसको प्रिसक्राइब कर सकते हैं, नूमोनिया की प्रोलो में, लंग्स में इणिप्रेक्षिन होने की प्रोल इनके इलावा अगर कोई दांत में इंफेक्शन हो गया है, कोई हड़ी में इंफेक्शन हो गया है, कोई आंत में इंफेक्शन हो गया है, तो कई तरीगे कि इंफेक्शन में काम आ सकती है, अच्छी दुआ है और डोक्टर इसको ज़्यादा तर प्रिस्क्राइब कर देते है अब आज़रेते हैं इसकी क्या डोज होती है डोज के बारे में तो देखिए Amoxicene की जो डोज होती है यह सूबसाम होती है इसकी जो डोज होती है वह सूबसाम ही होती है यह नính BD . ठीक है? बीडी अब Amoxicene जो डोज होती है दोस्तों साथ दिन से लेके 14 दिन तक 21 दिन तक दिन में 2-3 कप चार बार इसतरह से हो सकती हैहाइने 1700 भाелов परद दे दिया जा सकता हैी कि सिफरोक्सियम इतना नहीं दिया जाता है। यहज़ सुबह एक साम होगा और करीब 20 दिन तक ही यही सबसे अच्छी एंटिवाइटिंग मान जाती है तो डोल्स की बात करें तो एक सूब है एक साम बात रहते हैं साइड एफेक्ट देखिए डाइसोमजी ट्रविट अधनी एक करीब करीब 14-15-17 साल तक एज में चलती है और जो 500 हमजी होती है यह 18 साल के बाद की जितने व मिल सकते हैं इनके इलावा अच्छी दौआ है कोई सायफ में होते हैं अगर आपको इस से एलर्जी है तो डोक्टर को पहले ही बताना है कोई बीचीज से एलर्जी होना तो डोक्टर को पहले बता देना चाहिए तो यह था सब कुछ शेफ्टम टेबलेट के अबारे में दो